सेंट्रल जेल के एक विचाराधीन कैदी ने जेल के द्वितीय श्रेणी के अधिकारी हेमंत इंगोले के साथ मारपीट की। आरोपी शोएब सलीम खान है। आरोपी के कमरे से नियमित जांच के दौरान कुछ मेडिसिन टैबलेट और आठ इंच लंबा नुकीला तार मिला था। सटीक जवाब नहीं देने पर जेल अधिकारी हेमंत इंगोले ने उसे जब्त किया था। इंगोले की शिकायत पर धंतोली थाने के बीवी फरताड़े ने शोएब खान पर मामला दर्ज किया है।
हाल ही में शासन की ओर से करीब आठ करोड़ रुपए की निधि जेल प्रशासन को मुहैया कराई गई। निधि मिलते ही जेल के अंदर आठ नए बैरक का निर्माण कार्य शुरू कर दिया गया है। बैरक निर्माण कार्य का दो दिन पहले जेल अधीक्षक अनूप कुमरे के हाथों भूमि पूजन किया गया। अधीक्षक कुमरे के अनुसार जेल के अंदर लंबे अंतराल के बाद नवीनीकरण का कार्य शुरू किया गया है। जेल में आठ नए बैरक के अलावा कैदियों के टॉयलेट, स्नान गृह की जगह और बैरक की सभी छतों की सीमेंट शीट को निकालकर टीन शेड लगाया जाएगा। जेल में कई बैरक की सीट खराब हो चुकी है। जेल अधीक्षक कुमरे ने कहा कि सेंट्रल जेल के अंदर में दीवारों में भी सुधार किया जाएगा। nagpur की सेंट्रल जेल ब्रिटिश काल में बनी है। करीब एक सौ अट्ठावन साल पुराने सेंट्रल जेल के अंदर अब कुछ पुराने बैरक का नवीनीकरण का कार्य शुरू किया गया है। जेल के अंदर बैरक का निर्माण कार्य शुरू हो जाने से जेल के अंदर बाहर आने जाने वाले मजदूरों की रोजाना गहन जांच पड़ताल होती है। उसके बाद ही उन्हें अंदर जाने की अनुमति दी जाती है। जेल में कैदियों के परिजनों के लिए बनाए गए मुलाकात कक्ष और विजिटर कक्ष का भी सौंदर्यीकरण किया जाएगा। जेल में कई बार बाहर से वकील, पुलिस अधिकारी या अन्य अधिकारी आकर विजिटर कक्ष में बैठते हैं। सेंट्रल जेल के अंदर आठ नए बैरक का निर्माण शुरू किए जा।